आज हम ताज़ी हरी methi ki sabji बना रहे हैं। यहाँ पर सब्जी को हमने इस तरह से बनाया है कि सब्जी आपको बिल्कुल कड़वी नहीं लगेगी। इस सब्जी में हमने ना ही प्याज का इस्तेमाल किया है ना ही लहसुन का, फिर भी सुपर टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हुई है। चलिए देखते हैं कैसे बनाया जाता है ताज़ी हरी मेथी और आलू की सुपर टेस्टी सब्जी।
Hello friends, मैं हूं मनोरमा। Cook With Manorama में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
methi ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक बंच मेथी लिए थे, उसे अच्छे से हमने साफ़ कर लिए हैं। उसका डंठल हमने नहीं लिए, सिर्फ पत्ता लिए है और इसे अच्छे से वॉश करके इसे बारीक टुकड़ों में हमने कट कर लिए हैं। यहाँ पर हमने आलू लिए हैं, 3 से 4 आलू है जिसे हमने छील कर इस तरह से बड़े साइज़ में कट कर लिए हैं राउंड शेप में। इसे अच्छे से हमने वॉश कर लिए हैं। चलिए अब हम methi ki sabji बनाते हैं। यहाँ पर हमने कढ़ाई लिए है, इसमें हम 2 चम्मच तेल डालेंगे और तेल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें हम आलू डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तेज़ आंच पर इसे हम 50% पका लेंगे। इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे, जितना आलू है उस हिसाब से हमें नमक डालना है। अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम ढक देंगे। बीच बीच में इसे हम चेक करते रहेंगे, चलाएंगे बीच में, और 50% ऑयल में हम आलू को पकने देंगे। आलू देखिए 50% हमारे पक चुके हैं। इस पर देखिए कोटिंग भी आ चुका है। अब इसमें हम जीरा डालेंगे, 1/4 चम्मच जीरा डालना है। थोड़ा सा आलू सरका देंगे हम और ऑयल में जीरा डाल देंगे। यहाँ पर हमने अदरक ले लिया है जिसे हमने बारीक टुकड़ों में कट किए हैं, इसे भी डाल देंगे। यहाँ पर हम इसमें लहसुन और प्याज का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बिना लहसुन प्याज के हम मेथी और आलू की सब्ज़ी बना रहे हैं। देखिए जीरा भी तड़क गया है, अदरक भी पक गया इसमें, देखिए ऑयल में। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आंच को मीडियम करेंगे और इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालना है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। मसाले देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। 3 हमने टमाटर ले लिए हैं जिसे बारीक टुकड़ों में कट किए हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मसाले हम 1 से 2 मिनट पका लेंगे। मसाला देखिए अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम मेथी डाल देंगे।
मेथी हम मिक्स नहीं करेंगे, बाद में इसे मिक्स करेंगे ताकि आलू जो भी है थोड़ा बहुत और इसमें पक जाए। हरी मिर्च डाले हमने, 5 से 6 हरी मिर्च लिए जिसे कट नहीं किए, ऐसे ही डाल दिए हैं। और इसमें नमक डालेंगे। हमने नमक का इस्तेमाल पहले भी किए थे, इसलिए हिसाब से अभी नमक डालना है। और इसे ढक देंगे, कम से कम 2 से 3 मिनट इसे ऐसे ही हम पकने देंगे। 2 से 3 मिनट हो चुका है, अब हम चेक करेंगे। देखिए मेथी कितनी गल गई है, कम हो गया है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इस तरह से सब्जी बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। सब्जी बहुत अच्छी लगती है खाने में, क्योंकि आलू को हमने पहले ही फ्राई कर लिए थे। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है सब्जी। देखिए अच्छे से सब मिक्स हो चुका है। अब हम सब्जी को तब तक पकाएंगे जब तक का मेथी का पूरा पानी इसमें अच्छे से जल न जाए और आलू हमारे पूरे पक न जाए। इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला बहुत कम डालना है, पाव चम्मच यहाँ पर हमने गरम मसाला का यूज़ किए हैं। मिर्ची भी यहाँ हमने कट करके नहीं डाले हैं, साबुत मिर्ची डाले हैं। किसी किसी को मिर्ची अच्छा लगता है खाने में, खाने के साथ उस वक्त लेकर खा सकते हैं। जिसे पसंद नहीं है तीखा वो नहीं खाएंगे। अब हम सब्जी को अच्छे से पका लेंगे।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिए, Cook With Manorama चैनल को सब्सक्राइब करिए और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
देखिए सब्जी हमारी पक चुकी है, आलू भी पक गया है। देखिए आसानी से कट हो जा रहा है। परफेक्ट सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में बहुत ही सुपर टेस्टी सब्जी बनी है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, Cook With Manorama चैनल को सब्सक्राइब करिए। अब हम गैस को बंद कर देंगे और 5 मिनट बाद इसे हम सर्व करेंगे। देखिए मैं सर्व कर रही हूँ। सुपर टेस्टी आलू और मेथी की सब्जी बनकर तैयार है। इसे आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, खिचड़ी के साथ, दाल चावल के साथ खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। इसमें हमने प्याज और लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। देखिए आप एक बार ज़रूर ट्राई करें।